Hey everyone, welcome back to my channel BL Manga Lover. So चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आई होप गाइस आप लोगों को ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही होगी। सो, चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने ये देखा था कि हमारा फेंग यान जो था वो हमारे सेंची के एकदम बेड के सामने खड़ा था और वो कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है उस लड़के में इतनी क्या खासियत है, क्या अच्छा है जो मुझमें नहीं है, क्या मैं अच्छा नहीं हूँ। एंड ये सारी चीज़ें वो हमारे कुंशु के बेड के सामने खड़ा होकर सोच रहा था क्योंकि मिडनाइट का टाइम था तो हमारा कुंशु तो उठने वाला नहीं था। कुंशु सो रहा था एंड वो थोड़ा सा नीचे झुकता है, आई मीन हमारा फेंगयान थोड़ा सा नीचे झुकता है और कहता है मैं भी आपको प्यार करता हूँ, मैं भी आपको पसंद करता हूँ, उससे ज़रा भी कम नहीं करता, लेकिन वो क्यों क्यों वो आपको इतना ज़्यादा अच्छा लगता है, मैं क्यों नहीं? आपको इसलिए नहीं पसंद करता कि आप मेरे सीनियर हैं, मैं आपको पसंद करता हूँ कि, और उसे क्लोज जाने लगता है। ऐसा लग रहा था कि हमारा जो फेंग यान है वो हमारे कुंशु को किस करने वाला है। कुंशु तभी आंखें खोल देता है क्योंकि कुंशु को ऑफकोर्स पहले ही समझ में आ गया था कि इस फेंग यान के क्या इरादे हैं। एंड जो फेंग यान रहता है वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है, वो तुरंत पीछे हटता है, कहते हैं सीनियर मैं। एंड तभी हमारा जो कुंशु होता है कहता है कि तो तुम्हें अंधेरे से डर नहीं लगता है ना। एंड तभी फेंग यान कहता है सीनियर आप कहाँ जा रहे हैं, ये काफ़ी ज़्यादा रात हो गई है। एंड तभी जो हमारा कुंशु रहता है वो कहता है अब तुम्हें अंधेरे से डर नहीं लगता तो अकेले सोने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, राइट। एंड इतना वो कहता है और वो सीन वहीं पर कट हो जाता है। अब हमें हमारा सेंचे दिखाया जाता है जो कि पागलों की तरह हंस रहा था और कुछ ड्रीम देख रहा था। कहता है कि स्कूल बेल वुमेन की क्लोथ में, सच में बाथरूम में, वाह। एंड वो डर्टी थॉट सोच रहा था हमारे कुंशु को लेकर और कहता है कि स्कूल बेल मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगा। एंड कोई होता है जो उसकी डोर पर नॉक करता है एंड हमारा जो सेंची होता है कहता है हाँ, और वो नींद में ही रहता है और वो कहता है हाँ कैसा ड्रीम था। एंड तभी कहता है कौन है वो। एंड वो जब करता है तो उसे दिखता है कि हमारा कुंशु है और कुंशु कहता है कि डोर को ओपन करो मैं हूँ। तभी हमारा जो सेंची होता है तुरंत डोर को ओपन करता है और कुंशु तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। कुंशु कहता है कि क्यों मैं यहाँ पर नहीं आ सकता क्या, और उसका जो डर था मैंने उसे क्योर कर दिया है, अब उसे डर नहीं लगता, वो वापस कल तक अपने रूम में आ जाएगा और मुझे ठंड लग रही है, मैं जा रहा हूँ तुम्हारे बेड पे सोने के लिए। एंड ये बात सुनते हमारा सेंची सोचने लगता है कि एक मिनट, ये यहाँ पर आया है मेरे साथ सोने के लिए, आह जाने भी दो। तभी वो कहता है कि मैं लाइट्स को ऑफ कर दूं। एंड तभी हमारा जो कुंशु रहता है सेंची को अपनी तरफ खींचता है, उसे किस करता है और कहता है कि किस, गुड नाइट। एंड वो दोनों ही काफ़ी ज़्यादा खुश थे, स्पेशली हमारा जो कुंशु था वो खुश था हमारे सेंची के पास आकर और हमारा सेंची ब्लश कर रहा होता है। एंड जो कुंशु रहता है वो गुड नाइट कहकर सो जाता है और हमारा सेंची अभी भी ब्लश कर रहा था। एंड वो उसकी नज़रें जो होती है वो कुंशु की तरफ जाती है और सोचने लगता है कि तुम तो गुड नाइट कहकर सो गए, लेकिन मेरी गुड नाइट कैसे होगी? क्योंकि उसकी बॉडी जो फील कर रही थी वो हमारे कुंशु को तो नहीं बता सकता था। हमारा सेंची हमें आगे बताता है कि उसके बाद फेंग योन वापस आ गया अपने रूम में। उसके बाद ना फेंग योन ने कुछ कहा ना हमारे कुंशु ने कुछ कहा, उन दोनों ने कुछ नहीं कहा। तो मैंने फिर बाद में उन दोनों से कुछ पूछा भी नहीं। उसके बाद जो फिल्मिंग थी वो काफ़ी ज़्यादा बिजी होते जा रही थी और मैच सीन जो थे वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होते जा रहे थे। मैच सीन इतने भी ईजी नहीं थे, उसे कितनी बार रीशूट करना पड़ता था। एंड इतना ही नहीं, इस सभी चीज़ों को एक्टिंग स्किल से जोड़ा नहीं जा सकता। वो एक चीज़ लाइन में होती है, वो परफेक्शन होता है, वो हमें करना ही पड़ता था। इवन कुंशु इतना ज़्यादा परफेक्ट है इस बास्केटबॉल में, वो भी कितने टाइम सीन को रिडू किया गया है और उसे दोबारा सीन शूट करने के लिए कहा गया है। एंड फाइनली दो महीने की कड़ी मेहनत के बाद सक्सेसफुली फिल्मिंग एंड हो जाती है एंड हमें उनका दिखाया जाता है शो का नाम रिजर्वेट। एंड वो फाइनली शूटिंग ख़त्म हो जाती है एंड कास्ट एंड क्रू जो रहते हैं उनकी पार्टी होती है एंड वहाँ पर एक लेडी दिखाई जाती है जो कि कहती है thank you commissioner Han and director Queen. And उसके बाद वो कहती है कि आने वाली जो वेब पार्टी है वो सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी और सभी के हार्ड वर्क के लिए दी जाएगी। एंड सभी लोग खुश होते हैं। तभी एक बंदा कहता है कुंशु कम ऑन, ये ड्रिंक करो प्लीज़, मेरे साथ ड्रिंक करो। जो कुंशु होता है सच में काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहा होता है एंड जो कुंशु होता है वो रोक देता है और कहता है कि नहीं आ, मैं नहीं ड्रिंक करूँगा। वो ब्लॉक कर देता है अपने ग्लास को। एंड तभी जो डायरेक्टर होता है कहता है कि ये रेड वाइन है, इसे तुम ज़्यादा ड्रंक नहीं होगे। एंड तभी सडनली पता नहीं हमारे सेंची को क्या हो जाता है और कहता है कमिश्नर हान मैं ड्रिंक कर लेता हूँ इसकी जगह पर, आ, वो ड्रिंक में इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। पास में एक लेडी होती है और कहती है ठीक है उसको जाने दो, तो फिर मैं कमिश्नर हान की जगह पर तुम्हारे साथ टोस्ट कर लेती हूँ, मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ, ओके तो कैसा रहेगा? तो क्या तुम मेरा ऑफ़र एक्सेप्ट करते हो, क्या हम लोग टोस्ट करें? एंड ये बात सुनते ही हमारा जो सेंची होता है कहता है thank you director Quan. And ये डायरेक्टर क्वैन होती है। एंड फिर उसके बाद लॉन्ग ही दिखाया जाता है एंड जो कि गुस्से में कहता है कि देखो तो इन लोगों को। मैं आगे सोचने लगता है कि कौन सोच सकता था कि ये ऐसे एक्ट करेगा। आई I mean mean, ये अनस्पोकन रोल है जो ये अच्छे तरीके से समझ गया, ये अपने ब्यूटीफुल फ्रेंड से ज़्यादा समझदार है। सो फाइनली ये तो समझ में नहीं आया कि वो तारीफ़ कर रहा था या बुराई, बट जो भी हो यहाँ पर लॉन्ग आई की अच्छी खासी चली थी। <laughs> एनीवे गाइस, हमें एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हमारा जो फैंग युआन था वो काफ़ी ज़्यादा रो रहा था, वो ड्रंक हो चुका था और कहता है सीनियर मैंने वो जानबूझकर नहीं किया, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, प्लीज़ मुझे नफरत मत कीजिए। एंड कुंशु काफ़ी ज़्यादा परेशान होता है एंड तभी फेंग यान की जो असिस्टेंट रहती है वो कहती है कि I am sorry कुंशु, ये काफ़ी ज़्यादा ड्रंक हो चुका है। एंड फिर जो हमारा कुंशु होता है उसको एलिवेटर में जाने में हेल्प करता है। एंड तभी उसकी असिस्टेंट कहती है thank you so much Kunshu, तुम मेरी इतनी ज़्यादा हेल्प कर रहे हो। तभी हमें पीछे से सेंचे दिखाया जाता है और उसके साथ वही लेडी दिखाई जाती है जो उसके साथ कुछ ज़्यादा ही ओपन अप हो रही थी। वो कहती है कि शाओ चैन। एंड तभी उसके बाद हमारा जो सेंचे होते कहता है डायरेक्टर क्वैन, क्या मैं लीन्यू को भेजूँ आपके साथ हेल्प करने के लिए? और जो ये डायरेक्टर क्वैन थी वो काफ़ी ज़्यादा ड्रंक लग रही थी एंड वो तभी लड़खड़ा जाती है, आई I mean mean, संभल नहीं पाती, उसका पैर एक दूसरे में फंस जाता है और कहती है उप्स, और वो गिरने का ड्रामा करती है, फिर सचमुच गिरती है। एनीवे एंड वो गिर जाती है हमारे सेंची के ऊपर और जो कुंशु होता है ये चीज़ नोटिस कर लेता है क्योंकि वो एलिवेटर में जा रहा था एंड तुरंत बाहर निकलता है एलिवेटर के, और वो बाहर निकल रहा था, आई मीन गेट को वो रोक रहा था फिर से ओपन करने के लिए, लेकिन फैंग युआन जो रहता है उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है सीनियर प्लीज़ प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, क्योंकि कुंशु उस बटन को प्रेस नहीं कर पाता, उसके हाथ स्लिप कर जाते हैं तो जो डोर होता है वो बंद हो जाता है। और कुंशु का फेस देखकर ऐसा लग रहा था कि वो काफ़ी ज़्यादा घबरा गया क्योंकि वो सेंची को तो डायरेक्टर क्वैन के साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहता था। एंड तभी डायरेक्टर क्वैन कहते उप्स एलिवेटर तो नीचे जा रहा है। एंड तभी सेंची कहता है डायरेक्टर क्वैन यहाँ पर एक सोफ़ा है, आप प्लीज़ यहाँ पर बैठिए, मैं आपकी हेल्प के लिए मैं किसी को बुलाता हूँ। एंड तभी डायरेक्टर क्वैन कहती है कि ओह मेरा होटल रूम में एक रूम है, क्या तुम मुझे होटल तक छोड़ दोगे? एंड तभी ये बात सुनते हमारा जो सेंची होता है वो सोचने लगता है, एंड तभी कहता है, हम्म, और वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहता था। एंड तभी अब हमें कोई पर्सन दिखाया जाता है जो कहता है जिमिन तुम काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो। एंड ये बात तो हमारा सेंची नोटिस कर लेता है कि जिमिन है पीछे। एंड तभी जिमिन कहता है कि it's my pleasure working with you. And तभी जिमिन जो होता है उसकी नज़र हमारे सेंची पर पड़ती है। एंड अब सीन वहीं पर कट हो जाता है। एंड फिर हमें कुंशु दिखाया जाता है और जो पीछे एक लेडी रहती है कहती कुंशु स्लो डाउन, कुंशु मेरी बात तो सुनो। वो फ़ोन लगा रहा था और ऑफकोर्स वो सेंचे ही होगा और वो नंबर बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं बताया जा रहा था। एंड तभी जो उसकी असिस्टेंट रहती है कहती कहाँ जा रहे हो तुम? एंड तभी रहता है कहता है कि फ्रंट डेस्क पे जाओ और जो वुमेन थी उसका रूम नंबर लेकर आओ। और वो काफ़ी ज़्यादा घबराया हुआ लग रहा। तभी वो लेडी कहती है कि प्लीज़ बेवकूफ़ी भरी बातें बिल्कुल भी मत करो, अगर तुम डायरेक्टर क्वैन को देखना चाहते हो तो तुम्हें पहले जाकर प्रेसिडेंट यू से बात करनी चाहिए। लेकिन अभी ये बात सुनने के साथ साथ हमारा जो हमारा खुशू गुस्से में कहता है कि अब मैं तुम पर और ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकता। एंड फिर उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें जिमिन दिखाया जाता है जो कि कहता है कि जिमिन कहता है तुम डेथ से डरते हो। और जो सेंची होता है कहता है थैंक यू सो मच, अभी तुमने जो मेरी हेल्प की। एंड तभी जिमिन कहता है कि तुम्हें एक चाहिए। एंड तभी ये बात सुनते ही हमारा सेंचे कुछ नहीं बोलता एंड तभी हमारा जो जिमिन होता है कहता है तुम पेल दिख रहे हो तो मुझे लगता है सिगरेट तुम्हारे लिए अच्छा होगा, स्पेशली इस टाइम पर। जिमिन कहता है कि क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है? एंड तभी हमारा जो सेंचे होता है चिल्ला कर कहता है नहीं। एंड तभी हमारा जो जिमिन होता है कहता है कि वेल, तुम्हारे बारे में ये बिल्कुल भी सरप्राइजिंग बातें नहीं है, क्योंकि हमारा जो जिमिन था वो हमारे सेंचे के लव लाइफ की बात कर रहा था। क्या वो कभी किसी के साथ इंटीमेट हुआ है? एंड इस पर ऑफ कोर्स हमारा सेंचे ना ही कहने वाला था। एंड जो हमारा सेंचे था वो सोचने लगता है कि ये कैसे, नथिंग, ये जो जिमिन है। एंड तभी सोचने लगता है कि एक मिनट, एक रिच वुमेन के साथ सोना, एक रिच वुमेन के साथ सोना, रियली ये जिमिन का अनस्पोकन रूल है? एंड उसे तो काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा था। <laughs> एंड तभी हमें जिमिन दिखाया जाता है जो कि हंसते हुए कहता है कि क्या हुआ? का तो ऐसा लग रहा है कि कोई विक्टिम अनस्पोकन रूल में फंस चुका है। वैसे अनस्पोकन जो रूल होते हैं वो इतने भी ज़्यादा बुरे नहीं होते हैं, कोई भी मैटर चीज़ नहीं करता। अगर सारी चीज़ें अगर खुद की मर्ज़ी से हो या फिर आपसी मर्ज़ी से हो तो मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। ऐसे भी वो वुमेन तुम पे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड थी, अगर तुम किसी में इंटरेस्टेड नहीं होते तुम उसे रिजेक्ट कर सकते हो, बट एक्चुअल में वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड लग रही थी तुम में एंड वो काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट थी तुम्हारे साथ इंटीमेट होने के लिए। एंड ये बात सुनते ही हमारा जो सेंचे होता है कहता है कि हम लोग एक एक्टर हैं, कोई गिगलो नहीं। जिनको गिगलो का मतलब नहीं पता मैं बता देती हूँ, वो ऐसे बॉयज़ होते हैं kind of male prostitute. And prostitute का मतलब तो आप लोगों को पता ही होगा, जैसे फीमेल प्रोस्टिट्यूट होती हैं वैसे मेल प्रोस्टिट्यूट भी होते हैं, बट काइंड ऑफ गिगलो भी वैसे होते हैं जो वुमेंस को इंटरटेन करते हैं। एंड ये बात सुनते ही हमारा जो जिमिन होता है कहता है कि ओ सो what, अगर हम लोग एक्टर भी हैं तो भी, तो तुम्हें क्या लगता है ये जो प्रोफेशन है वो नोबल कोई प्रोफेशन है? मुझे ऐसा नहीं लगता। एंड तुम्हें एक और बात बता दूँ, इस पूरे वर्ल्ड में कुछ ही लोग होंगे जो इस तरह के लोगों को और एक एक्टर को नोबल मानते होंगे। तुम तभी क्वालिफाइड हो सकते हो जब तुम इस फील्ड के सबसे ऊंची पोजीशन पे खड़े हो जहां पर तुम्हें कोई छू भी ना सके, तब शायद तुम खुद को कह सकते हो। एंड उसके अलावा तुम्हारी कोई भी केयर नहीं कर सकता। उससे पहले तुम क्या हो क्या नहीं हो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम्हारी नॉवेलिटी, तुम एक लोटस के फ्लावर हो, तुम में प्योरिटी कितनी है कितनी नहीं किसी को नहीं पता, क्योंकि तुम एक मड में खिले हो, तो तुम्हारी कीमत तब तक नहीं होगी जब तक तुम इससे बाहर नहीं आओगे। एंड ये बात सुनते ही हमारा जो सेंचे होता है कहता है कि नोबल, लेकिन एटलीस्ट मेरी आंखों में इस चीज़ को नोबल ही कहते हैं। यहीं पे चैप्टर खत्म हो जाता है। I hope guys aap sabhi ko चैप्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, see you soon guys.